नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप बार बार CTET का एग्जाम दे रहे हैं फिर भी आपका Qualify नहीं हो रहा है, तो आप ऐसा क्या गलती कर रहे हैं जो बाकी स्टूडेंट नहीं कर रहा है, जिसका रिजल्ट हो रहा है वो क्या कर रहा है, और आप ऐसा क्या गलती कर रहे हैं जिसके कारण आपका रिजल्ट नहीं हो रहा और उनका रिजल्ट हो जा रहा है, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी यूजफुल होगा और आपको जो बताया जाए उसको अपने स्टडी में अप्लाई कीजिए, आपका भी रिजल्ट होगा हंड्रेड परसेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, CTET का एग्जाम और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से बिल्कुल डिफरेंट है। अगर इसमें आपका स्ट्रेटजी सही नहीं होगा तो आप इस एग्जाम को आसानी से क्रैक नहीं कर पाइएगा, क्योंकि इस एग्जाम का सिलेबस और पैटर्न बिल्कुल अलग होता है और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से। तो मैंने वैसे स्टूडेंट से भी मिला है जो CTET अच्छे मार्क्स से आसानी से एक बार में Qualify किया है, और वैसे स्टूडेंट से भी मिला है जिनका CTET का एग्जाम बार-बार देने के बाद भी नहीं निकल रहा है। तो उन्होंने क्या गलती किया जिसके कारण उनका CTET नहीं निकल रहा है, और वो स्टूडेंट जो आसानी से CTET निकाल लिया एक बार में अच्छे मार्क्स से, उन्होंने अपने स्ट्रेटजी में ऐसा क्या-क्या चीज अप्लाई किया, इन चीजों को समझना काफी जरूरी है। देखिए, जो स्टूडेंट का CTET नहीं निकल रहा है ना, उनको सिलेबस का ज्ञान ही नहीं है। उन्होंने अक्सर स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको सिलेबस पता भी नहीं है कि CTET के साइट पे ऑफिशियल सिलेबस दिया जाता है। अगर आपने भी सिलेबस नहीं देखा है तो CTET के साइट पे जाइए, ऑफिशियल सिलेबस को डाउनलोड कीजिए और उसको देखिए। इस बार का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आया है उसमें वो सिलेबस आपको ऑफिशियल दिया हुआ है। उसमें हर वो टॉपिक तक डिस्क्राइब किया हुआ है कि कहाँ से प्रश्न आएंगे, किस किस टॉपिक से प्रश्न आएंगे, क्या क्या चीज पढ़ना है, हर सब्जेक्ट का सिलेबस डिटेल में दिया हुआ है। पहले आप उसको डाउनलोड कीजिए, फिर उसको देखिए और उसको समझने की कोशिश कीजिए। सब, सबसे बड़ा चीज है CTET के एग्जाम के लिए कि आपको सिलेबस का नॉलेज होना काफी जरूरी है। दूसरा गलती जो स्टूडेंट अक्सर करते हैं वो ये करते हैं कि सब्जेक्ट या कंटेंट के पार्ट की तैयारी के लिए कोई भी पब्लिकेशन का बुक खरीद लेते हैं। हमने वैसे स्टूडेंट से मिला जिनका CTET के एग्जाम नहीं हुआ है क्लियर। ऐसा नहीं कि वो मेहनत नहीं करते, वो भी मेहनत कर रहे हैं, काफी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उनका डायरेक्शन ही गलत है। किसी भी पब्लिकेशन का बुक आपको नहीं पढ़ना है, क्योंकि उसमें लेंदी भी होगा, टाइम भी लगेगा और आपका यूजफुल भी नहीं होगा। आपको सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पे भरोसा करना पड़ेगा, क्योंकि सिलेबस में भी आपको CTET ने ऑफिशियल सिलेबस में भी एनसीईआरटी का चर्चा किया है, तो आपको एनसीईआरटी का ही बुक पढ़ना चाहिए सिर्फ और सिर्फ। अगर आप CTET Qualify करना चाहते हैं तो इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ें, कोई भी बुक ना पढ़ें। उसके बाद जो अक्सर स्टूडेंट गलती करते हैं वो ये कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं करते। बहुत करते तो दो तीन साल का सॉल्व करते, उनको लगता है कि हो गया। बिल्कुल भी नहीं ऐसा करें। आपको प्रीवियस ईयर पेपर हर हाल में सॉल्व करना है और जितना हो सके सॉल्व कीजिए। अगर आपके पास टाइम है तो अभी तक जितना एग्जाम हुआ है ना, पूरा का प्रीवियस ईयर सॉल्व कर जाइए, क्योंकि जो जो स्टूडेंट CTET निकाला है प्रीवियस ईयर सॉल्व हंड्रेड परसेंट उन्होंने किया है।
इनफैक्ट हमने भी CTET Qualify किया, एक बार में अच्छे मार्क्स से Qualify किया है, हमने तो ज़्यादा कुछ किया नहीं। Previous year paper total solve कर गया, उसका डिस्कशन, उसके बारे में हर एक चीज़, उसका कंसेप्ट को समझने की कोशिश की और आसानी से CTET Qualify हो गया। आप भी कीजिए। CTET के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का है ना तो रामबाण है। अगर आप इतना इतना भी कर लेते हैं ना, सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर समझ लेते हैं, उसके कंसेप्ट को समझ लेते हैं और हर प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व कर लेते हैं, तो आपका CTET ऐसे ही निकल जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका टाइम मैनेज होना चाहिए। टाइम मैनेजमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है CTET के एग्जाम के लिए, क्योंकि इसमें क्वेश्चन लैंग्वेज में रहता है तो आपको पढ़ना पड़ता है, उसमें टाइम भी लगता है। तो अगर आप CTET का प्रीवियस ईयर पेपर का प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपका टाइम भी मैनेज नहीं होगा। अगर टाइम मैनेज नहीं होगा तो फिर एग्जाम में प्रश्न छूटेंगे, तो आपका रिजल्ट ऐसे भी डैमेज होगा। इसके बाद एक स्टूडेंट और भी गलती ये करते हैं कि अलग अलग टीचर का वीडियो देखते हैं, अलग अलग स्टडी मटेरियल पढ़ते हैं। ऐसा ना करें, क्योंकि आप जिस टीचर से अच्छा से समझते हैं, जिस जिनकी बातें को आप समझ पाते हैं, जिनकी लैंग्वेज आपको समझ में आ रही है, उस टीचर का वीडियो देखें और उन्हीं का स्टडी मटेरियल पढ़ें। अलग अलग टीचर का वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, ये हो सकता है कि वो टीचर कोई एक सब्जेक्ट ही पढ़ा रहा, तो फिर दूसरे सब्जेक्ट के लिए आप कोई दूसरा टीचर चूज कर सकते हैं, या फिर तीसरे सब्जेक्ट के लिए कोई तीसरा टीचर चूज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं करना है कि सीडीपी पढ़ रहे हैं तो सीडीपी के लिए इन टीचर का भी देख लिए, उस टीचर का भी देख लिए, फिर किसी और तीसरे टीचर का भी देख लिए, ऐसा ना करें। अगर सीडीपी ही पढ़ना है तो किसी एक टीचर से पढ़िए, तब तो आपको बेनिफिट अच्छा देखने के लिए मिलेगा। यही सब ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन अगर इसे आप अपने स्टडी में अप्लाई करोगे तो आपको रिजल्ट अच्छा देखने के लिए मिलेगा। तो ये चीज़ अपने स्टडी में अप्लाई कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep smiling, bye bye.